यो वाट्साप गईस कैसे आप से भी लोग वालकम बाक तो एंदर के वीडियो तो आज हम लोग बार से के लिए जा रहे हैं रेंच याद होगा कि लास्ट एपिसोड में मैं अपनी रेंच के अंदर कुछ गाएं भैस और ठेसारी बक्रिया लेकर आया था और उनके लिए मैंने एक बहुत बड़ा एरिया भी बनाया था जहां पर अपना घूम फीर सके कुछ खापी सके और उसके पीछे का में रिजन यह था क अपने बहुत सारे बड़े बड़े बाएं वह बात है कि उनसे पॉर्क मिलता है जिससे बेच के मैं ज्यादा से ज्यादा पैसा कमा बाता हूं पैसा कमाने के लिए आज हम लोग एक नया बिजनस स्टार्ट करने वाले है और वह है अभी तक मैं डिपेंडनेंट हैं सिफ इ करूँगा और उन्हें बेचुगा लेट्स को चलते हैं काम पे वाल्राइट गाइस वाकम बाक तो मैं रेंच तो जैसा कि आपको बताया कि आज हम लोग फार्मिंग करने वाले हैं तो उसके लिए सबसे पहले मुझे एक बढ़िया सा एरिया जहां पर मैं बहुत बड़ा ग्रीन हाउस बनाने वाला हूं मतलब ऐसे फामिंग हम लोग ओपल लैंड में नहीं करेंगे ग्रीन हाउस बनाकर उसके अंदर फार्मिंग करेंगे था कि हम लोग एक ही जगह पर मल्टिपल चीज़े उगाप है और एक सेकिंड लास्ट टाइम बताना पूल गया था कि मैं यह मरेंगे भाई इतने ज्यादा पिग हो गया ना भाई मतलब चलना फिरना मुश्किल हो गया विचार इस खोड़ेगा इसको छोड़कर आना अंदर भाड़ में भाड़ में तेरी एसी कि तैसी मैना लेकर जा रहा तरको अभी तो भारी चलया था मुझे एक चीज चुपचा भाई रही हो वारना बेटर ले आगे वहां पर बंदूगा वाकि यह अंदर क्या है यह पर यह नहीं वाली बक्री में लाया था वाइट कलर की और और को क्या लाया था मैं यह तो यह तो एक जादा पीग हो गया ना कोई तीसरा अनिमल भीया नजरी नहीं आता ह हाँ यह काउ है कुछ अलग टाइप की मैं काउ बफैलो और भी पता नहीं क्या खेलाया था बट फिलाल ठीक है आज इनको इनको यहीं पर घूमने देते हैं इनका खाना पीना सारा अंदर रखा हुआ है तो मुझे टेंशन लेने की ज़रूत नहीं है मतलए बैर अभी यह खुलित आप सबसक्ता है कि बार्न हाउस कम चुडिया कर ज्यादा लग रहे हर टाइप का अभी यह पर है तो जैसे कि मैंने विटाया था मुझ एक ओंट यह वाला पेड़ क्या मैं इससे कट कर सकता हूं कूछ ज़יה ही बड़े वाला पेड क्या मैं इसे नहीं करत कर सकता ह ताकत देखरो तुम मेरी एक में ही रादिया वाई इतना बड़ा फेड एक में धेर हो गया लगड़ी भी बनी इसकी इतना रातू यह उस दिन जो भाग के गई थी ना यह वही वाली काव यह भाहर क्या गूमने में मज़ा आ रहा है दे इतना सारा दोस्त वागार आ तेरे ख यह दर्वाजा ओपन करूं देखने कैसे है अगर जाने के लिए अगर यह सब पड़ा रहे तो मैं आप ग्रीन आउस नहीं बहुत सारी लगडिया इनको उठा उठाकर मुझे इधर रखना है चल भाई तू भी यह इधर गिर तू इधर और इधर नाइस तो अभी अच्छ बहुत सारी घास है तो इस घास को काटने के लिए मुझे ग्रास कटर वाली मशीन लाने होगी जो कि शायद से वीकल शॉप पर मिल जाएगी और वैसे भी अपडेट साय तो हो सकता है कोई नहीं गाड़ी आई हो ठीक है फिर फटाफट से गाड़ी में बैठते है वीकल शॉप पर देखते कि कोई नहीं गाड़ी आई है या फर नहीं एट्स को भाई गाड़ी की स्पीड बहुत सही है देखरो तेखरो और है रहा हम समया कर रहा हो गिर जाएगी तो तो वीकल शॉप ज्यादा दूर नहीं है अपने रेंच के एकदम बस बाहर निकलते य हम लोग ऐसे लोन अगरा ले सकते हैं मेरे पास अभी 3,840 पड़े है बस शायद लोन लेनी की जरूत पढ़ जाएगी आज मेरे को ऐसा लग रहा है बट ठीक है अपने पास ना बहुत सारे भी पिग है तो मैंने मार के बेच सकता हूं अच्छा पैसा मिल जाएगा वाकि य यह क्या है हार्वेस्टर यह नया वीकल आया कोई बढ़िया सा मेरे को इसका यूज नहीं पता है इसलिए मैं लूंगा नी और यह ट्रैक्टर भी आँपर आया है ट्रैक्टर लेकिन को नहीं लेगा वाई इसकी जरूत क्या है SUV से डान स्मॉल ट्रक पिकप फिकल इस पिक दो काउ या दो गोट ला सकता हो और मेरे पास एटीवी है पिकप एक यह गाड़ी तगड़ी लग रही है और क्या क्या आया यहां पर भाई कुछ ऐसे खासकार तो नहीं आई है इसकी बड़ी दुगान इस पर ग्रास कटर ही नहीं है अल तेरी मैंस की बंदगर दो इसको तो यहां कि यहां पर नहीं मिला तो वह भी ज्यादा दूर नहीं आपने करता है मतलब बूआ यह ऑद कर चकान का मघु आपने है और क्रांडर ज्रता नहीं अटर कंड़ी है को इसक plat करता डम चार्चिंखंग खर अको ज़ाएक डुका मैं इसको पाये कर than रहां आबो ‫व we तोड़ी थोड़ी से घास काटने के लिए इतनी कम स्पीड मुझे घर जाना है और दूसरी बड़ी प्रॉब्लम की बात ही है कि मेरी एक गाड़ी यही पर रहेगी नाइस अब यार सके इंदर कोई बूस्ट वूस्ट रियें किसी तरह किसी तरह किसी गाड़ी पर लोड नही सब्सक्राइब देख रहे हैं तक मुझे आज ओर टेक कर रहा है मैं दस की स्पीड बोल लो भट असलेट में इसकी छेगी स्पीड है हिसाब मैंने तो ज्यादा प्तारीफ कर दी उल्टा इसकी कोई बात निमें थोड़ी दिर सो जाता हूं शायद हम लोग कल तक तो सब्सक्राइब अपने साथ इस गाड़ी को लेकर अपने रेंच पर वापिस पहुच चुका हूं और चलाते चलाते दोपैर के तीन बच्चों के हैं मौसम वागार एक तम खराब हो गया है बट मुझे अभी तक सब्सक्राइब देखो यहां पर आते घास कटने लग गई आपने ही एरिया की घास काट सकते हैं यहां जा रहा हूं गास कटे जारी यह तोड़ी सी खुशी हुई और चिकन बन जाता भी तो दो मिनट के अंदर पर पहुच जो जबन पर पहुच जोंके भाई मौसम तो ऐसा हो गया जगा पर पहुचान में आरी है मेरे को कि यह वही सारी की सारी पूरी की पूरी की पूरी काटनी है यहां पर भी बहुत सारी ग्रास है यह भी सारी की सारी काट कर देता हूं मैं फटाफट से ऑल्मॉस्ट उस एरिया की मैंने ग्रास काट दे जिस एरिया पर मेरे को बनाना है मुझे लगी रहा था कि थोड़ी देर में बहु बहुत सारे फालतियों के पेड़ उगए हैं इसे काट देता हूं डीफोरेस्टेशन टाइम लेट्सको सारे पेड़ कटेंगे तेरी पैसके निखलिया से तो इतरा और तू भी कट यार पूरे में बहुत जादा लकडिया यह बिखिर रखी है नाइस तो हां ठीक है मैं यह कहा रहा था कि लकडिया सारी ना वैने एक तरफ इगठी कर दिया ओकी गाइस तो भी फिलाल शाम के छे बच चुके हैं बारिश अभी खतम हुई है और सूरज पहाड़ों के पीछे चला गया यह देख रही है इतना भी कुछ रिलिस्टिक मत बन कर जलते हैं और ज्राइट गाइस तो भी एरिया अच्छा कासा साफ हो चुका है बट अभी अभी मैंने नोटिस कर रहा कि इस एरिया पर थोड़ी बहुत क्रास रह गई है तो फटा फट से उसे भी कट कर देते हैं थोड़ी दिर में अंधेरा होने वाला है तो आट बज़ हम लोग चल कर सुएंगे और नेक्स मॉर्णिंग फटा-फट से उठके ग्रीन आउस बनाना है सार्ट करेंगे और सबसे अच्छी बात गाइस यह है कि मेरे पास ना धेर सारी लकडियां कटी हो चुकी है तो मुझे मार्केट से नहीं वूट खरीदने नहीं जाना पड़े फिलाली थोड़ी बहुत ग्रास रह गई थी और इसको भी मैंने बड़िया तरीके से कट कर दिया है सारा काम एकदम परफेक्ट है फिलाल के लिए मैं इस गाडी को नहीं पर छोड़ देता हूं इसका फ्यूल बहुत कम हो चुका है मुझे इसमें कल फ्यूल भी लाकर डाल जदने बंदे ज़ाए मुझे अधे बचा इसको सारी लाइट जलादी फड़ा फट से बंद करते हैं ऑफ यह पर लाइट जला रहे है नेक्स टे हो चुका अब फड़ा पट चलते है नीचे बारिश वाला मॉसम मत देना अच अच आच छच में बहुत प्यारा लगता है न करते time I mean real life में तो मुझे बारिश वाला मौसमी पसंद है बट गेम्स के अंदर एक्दम sunny weather यह तो लास्ट हमने यह एरिया पूरा क्लियर कर रहा था देख रहे हो क्या सफाई से काम हुआ है हा तो अभी मुझे सबसे पहले जाना है बिल्ड मोड में और मुझे बनाना है ग्रीन हाउस के लिए सबसे पहले मुझे यहां पर चाहिए होगा वुड फांडेशन जो कि हम लोग रखने वाले हैं नीचे तो भी मुझे ग्रीन हाउस की जादा नॉलेज निया इसलिए मैं स्टार्टिंग में थोड़ा चोटा बनाऊगा अगर यह अच्छे से वर्क करता मतलब वेजिटेबल्स उकते हैं तो लोग बड़ा बनाएंगे फिलाल अभी मैं इसको 3 x 4 का बनाने वाला तो 3 मैंने सामने रख एक दो तीन पीछे दो लेयर हो गई तीसरी चौथी नहीं हाँ अभी 4 हो चुके यहां पर थोड़ा सा बड़ा कर दूगा थोड़े ज्यादा जाएंगे कर देते हैं बड़ा ठीक है एक यहां पर एक यहां पर और एक यहां फिर पीछे की तरफ में एक दू परफेक्ट तो भी कुछ इतना बड़ा बनने वाला है उसका बेस देख लो आप कुछ इस टाइप का है अभी गाइस यह ब्लूप्रिंट है यह बस हमें आके देखता हूं इसे पूरा एक यहां पर फिर यहां पर यह रहा कहीं आइसा नहों कि साइड वह और आउटसाइड साइड यह हो मेरेख रहे है कि मैंने शाइद गलत लगा दिया शायद ने ठीकी लगा यह तो इसे पूरा कंप्लीट करते गलत है तो तो तोड़कर मुझे वह बनाना है तो टॉप के लिए अपने पास क्या क्या आइटम है एक तो यह कॉर्णर वाला इटम है एक है यह एल वाला ट्रेंगल वोल यह शाइट से मिरेको अभी में आगे का काम तभी कर पाऊंगा जब मैं बेस कंप्लीट करूंगा अभी भी कर सकता हूं कोड़ क लगाने पढ़ेंगे तो वह बिकार है फिलाल अपने पास है कि यह गाडी है इस गाड़ी को मुझे घसीट के माया लए जाना है क्योंकि इसके अंदर ना धेर सारी लकडिया है इसको घसीटने के लिए क्या मेरी ग्रास कट्र वाली गाड़ी कर साथिए इसके पीचे हुक ह आया पर लेकर आता हूं उसने ये का और तो आपना पैसा वसूल ओंगा वाई लिखादे आज दिखा दे कर क्या मांच भूा चल्ट यह मैश को लेकर आगया हम यहाँ पर कर दे कर दे कर दे प्लीश आया ऑफ्शन ही नहीं है चीए यह इसमें वैंसे भी फ्यूल नेहीं है गड़ियागाडी यह ट्रक के पीछे भी हुक का उप्शन नहीं अभी सामने मुझे अपने गराथ से कोई दूसरी गाड़ी लेकर आनी पड़ेगी जो एक कर सके तो मेरे पास यहां पर एक इसके पीछे तो हुक है यह इससे काम हो जाएगा बठायार जो भी हो मुझे अपनी एटीवी वीकल धूड़नी है यह कितनी फास्ट का रहा है यार मैं इसको क्यों नहीं करता हूं यह तो घचा वाइट अब इसको घुमांके लेकर चलते हैं और इसको घुमांके लेकर चलते यह तो मुझे कुछ इस तरीके से इन सभी को कमप्लीट करना अब देखो मैं इसको पर चड़ सकता हूं यह प्र बन गया पहले सारा बेस करते हैं फिर उपर की वाल करेंगे काम करता हूं पहले सारी अनलोड करवा देता हूं इसके उपर से उर्थाने में दिक्कत हो रही है बढ़िया अब बस यहां पर लगाना है इसके अंदर दो और लगेंगे और यह कंप्लीट हो जाएगा अब देखो काई सीन कुछ ऐसा है यह जो ऊपर वाली वाल से इसको मैं कम्प्लीट नहीं कर पाऊंगा मतलब बताता हूं क्यों जैसे यह इसको यह तीन वूड दो ग्ल अब मेरे को देने पढ़ेंगे और तभी यह पूरा बनेगा तो दो ग्लास मेरे को लेकर आने पढ़ेंगे शायद हार्डवेर स्टोर पे मिल जाएंगे बड़ सोचनों ग्लास लेने जाने से पहले ना मैं यह उपर का भी कम्प्लीट कर देता हूं थाकि मुझे पता चल ज अब मेरे को ना यार एक दम एक फ्लाइट रूफ चाहिए यार वो नहीं मिली प्रॉब्लम हो जाएगी सच में यहां पर यह क्या है ग्रीन हाउस लार्ज क्रॉप ट्राइंगल रूफ ठीक है तो भी मुझे ट्राइंगल रूफ ही लेनी पड़ेगी जो कि कुछ इस तरीके आइस तरीक भी आसी करना यहां पर लगाना यह और एक साइड रहा गयाए थी तो यह लगा चाहिए और यहां पर भीच पे लाना पड़ेगा फिस चीजबर सब्सक्राइब यहां पर चळूंगी उपड़े चाड़ लोग लगाई यह जा जा यह तो लुत ऊपर अब मैं ल स्पार्ब कांपे कांपेक आपक़ के अरहां कर Algum अर्शा में वहें सकत्के सफ रिए ऊसकां आप अरहा प्लीट करता हूं at least में पास जितनी वूड है वो मैं यहां पर लगा करता हूँ all right तो भी फिलाल जितने भी planks यहां पर लगाने थे ना वो मैंने सारे लगा दिया बस इसके अंदर ग्लास लागे लगाने है तो फड़ा पट से अपनी गाड़ी को लेकर चलते हैं एक चीज का मुझे ध्यान लखना होगा मेरे पास पैसे नहीं है मैं ग्लास खरीदने जातो रहा हूं बट उसके लिए मिलते हैं तो मैं बैक अप के लिए क्या कर रहा हूं कि कुछ पिक को मार के उसे थोड़ा बट काने गठा कर ले जरूरी है मतलब तो गाड़ी को यहीं पर और विडा नीटान आसे और तू भी निकल वाइश वही इंतर पीज कैसे रहे एक गुली इस इंदर भी बंची वी और तीरा क्या होगा और तू भी बहुत बढ़ा हो गया जगा घेर रहा है अर्या आपके सब्सक्रों कर देते आरे ने को पिए बचक्त कुलर से बढ़ते ह बेचना था कि मेरे को पैसा मेले और पैसों से मैं क्लास वगारा खरीद के ले आऊ अपने ग्रीन हाउस के लिए जितने भी मारे इन सब को स्कूलर में भर देता हूं बारा पीस रख सकता हूं और जो भरे वाले डब्बे उसको मैं इस साइड रखो और यह खाली वाले सारे भाइ बहुत सारा था है और इसमें मतलब भर दिया और यह कोणा नहीं एक मिला इसमें इस वाले डब्बे में एक की जगह इसको रखो वैसे मैं सोच रहो यह पूरा यह ट्रेलर ले जाने के बजाए बस में चोटी वाली गाडी ले जाता हूं ना उसके साथ ना गाडी को चलाने में बहुत दिक्कत होती है मैं चला लेता हूं अब इसे स्पीड में चलाने में चलती है इसको खोलो पर जगा नी को चलो तो सारे के सारे रबबें आपर लोट करा दिया एकको पर लग सकता हूं परफेक्ट मौसम दुबारा खराब हो यह फिर शाम अभी तो तीन ही वज रहे हैं भाई दूबारा मौसम खराब हो गया ठीक है गाड़ी के इंदर बहुत सारा समान लोड़ चुका है गाड़ी सुपर फास्ट है फड़ा फट से हम लोग चलते हैं सबसे पहले बेस्ट बगर लोग अंदर और में को बेचना है समान की रहा है किसमें येस सेल ओल थ्री थाउजन डॉलर मिल गया नाइस कमाई ऐसे हो तो फिर मजा आ जाता है काम करने मैं बिचारे पांचे पिक्स को मैंने मारा और सारा मीट लोड करा दिया गाड़ी वे और सीधा एक्दम अमीरी आई यार उसका भी यूस करना है तो मुझे यहां से ग्लास करीदें और हेंडिड डॉलर के ट्वेंटी ग्लास पीस मिलने मुझे पता नहीं मैं कुछ ऐसा काउंट नहीं गारा बट इतना पता था कि एक वाल पे तीन लग रहे है और वाल के साथ साथ उपर की जो रूफ है उस खरीद लेता हूं जादा अगर मैं दस खरीदूंगा वन थाउजन डॉलर जाएंगे और दोस्तों ग्लास आजएंगे शाद दोस्तों में हो जाएगा तो दस डब्बे खरीद लिए वैने ग्लास के एक डब्बे में 20 पीस थे अब इनको लोड कराना है मुझे अपनी गाड तो नहीं देती उसने ग्लास तो यार बहुत सारे आओ गए हैं थोड़े से प्लैंक्स भी रखवा लेता हूं चलो भाई भड़ी आओगा अपनी इस गाड़ी में इसको फड़ा पट सब लेकर चलते हैं फुल स्पीड में वापिस अपने रेंच पे आगे काम काम कॉंटीन दलता है तो फ्यूल डालने के लिए मिरे पास जैरी कैन होना चाहिए ना दो खरीद लेते हैं लाओ वाई दो जैरी कैन गेरे डबे इसको ठाकर रखवा देता हूं इसके उपर दूसरे वाला तू भी या इसको पीछ पीछे रखवा देता हूं उपर अच्छे नहीं लग तो यह देख रहो है फिफ्टी की स्पीड पर यह गाड़ी ऐसे पोच जा रही है चुटकियों में और रहे रहे हराम से यार आउट उफ कंट्रोल हो जाती है और मैं बातों बातों में गलत आगया इधर नहीं जाना गास्टेशन के लिए तो फाइनिली गास्टेशन पर प अब इस से निकालकर इस वाले जायरी कहन में स्टार्ट कर दो चलो थैंक्यू और फ्यूल की कभी तो बिल्कुल नहीं होगी फड़ा निकलते अपने रेंच के लिए अपने रेंच के लिए अंधेरा होने थोड़ी देर में लाइट जलाले तो रस्ता भूलने की तोड़ा सब्सक्राइब तो समय लेकर में वापे से रेंच पर पहुच चुका हूं और शायद मुझे एक बार दीना ओर चल कर सो जाना चाहिए ताकि नेक्स्ट डे हो जाए इतने अंधेरे में क्या ही काम करूंगा चलते है घर में और फटड़ चलकर टीवी देखते हुए टीवी क इसको देखो अपर पागल मुर्गी यहां क्या कर रही है देखना है सिफ चार अंडे दे दिये उसके अंदर बरतन में सीधा सीधा कहरी ओमलेट बनाओ इस अंडेगा भाई यहां पर यह पॉट्टी अलग कर रहे हैं हाँ टीवी याद आगा है मुझे इस वाले कमरे में य गटिया थीवी है थोड़ा बट ऐसी टाइम पास है बहुत सारे चैनल सब्सक्राइब कर दूगा उसके अंदर वेजिटेवल्स भी लगा दूगा और उसे ग्रो भी कर दूगा सबसे बहुत कुछ दिया देखते हैं कर पाता हूं या फिर नहीं बट मेरा पुरा टार्गे आज के दिन का आज वैसे भी कहीं जाना नहीं पड़ेगा जब भी कहीं ट्रैवल करना पड़ता है मतलब कुछ लेने जाना होता है तो ठीक है यहां पर देखो इससे जैसे मैं लगा रहा हूं ग्लास यह कंप्लीट हो जा रहा है पर एक में टुटल 20 पीस है तो बार बार च दिकत होगी तो सीड़ी या फिर कुछ रैंप बना देता हूं यहां पर दो तीन टाइप की चीज़े यह तो स्टेर्स है मेरा प्लान है रैंप का वुड फांडेशन रैंप इसको बना सकता हूं शायद सब गाड़ी को आगे कर देता हूं बड़े बस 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 जादा नहीं बना के देखता हूं रहां बड़े बन गया इसके अंदर लगानी है बस यह उठाई लगा दी बड़े ओगा तो भी ग्लास लेते हैं उपर वालों में वेट उपर प्लैंक नहीं लगाने हैं तो मैं थोड़े बहुत तो ले आया था वहां से उठाके बट भी मुझे बाकिय इसको लेकर चलते हैं तो चलो भाई अभी मैं दोनों मशीन के डबबे लेकर आ चुका हूं एक बार में मतलब ऐसे उचालता उचालता लेया दोनों को क्योंकि मैं एक बार में दो नहीं पगड़ सकता तो बस इनको यहां पर सेटप करते हैं एक लगाया यहां पर दूसरा इसके बगल में लगाता हूं और यार लकडियां भी लानी पड़ेगी वहां से कोई बात नहीं ऐसी लकडियों को भी उचालते उचालते ले आते हैं एक बार में बहुत सारी आजएगी इस तरीके से मशीनों को यह थोड़ा सा पास कर लोगा तो जाधा टाइम बचेगा व इसे बहुत कुछ तो है जो मैं मिस्स कर रहा हूं मैं इतना याद आ रहा है कि पहले ना कहीं से जेनेरेटर हुआ करता था वह भी मिसिंग है अब वो जेनेरेटर मुझे खरीद के लाना पड़ेगा दूबार से एक बारी चलते हैं पहले तो यह जितने भी ग्लास है ना मैं इतने से कुछ नहीं होगा तो मैं पहुत चुका है हाडवेल स्टोर पे और अभी चल कर देखते है कि जेनेरेटर किते गाए तो चोड़ो पहले पता तो चले मिलता भी है या फिर नहीं मैं तो ऐसी आगया मेरे को लग रहा है कि मिलता होगा यह यह दिको यह दिको यही मेर फॉक पैक पी आया यह खरीद के देखते हैं बढ़ा जो भी है लकडी काटने के लिए मुझे जेनेरेटर नहीं मिला है तो मैं डारेक्ट शॉटकट यूस कर रहा हूं यहीं से प्लैंक्स खरीद लेते हैं तो बीस प्लैंक्स मैंने ले लिए चलो इतने में अपना काम प्य जाएट से कोई जेनेरेटर अटाच होएगा और उस जेनेरेटर के अंदर मैं फ्यूल डाल सकता हूं जैसा पहले होता था बट अभी तो फिलाल यह वर्क नहीं कर रही और मुझे कोई आइडिया नहीं की जेनेरेटर कहां पे मिलेगा हो सकता है कि हाड़वेर स्टोर पे मि यह से लेकर आते हैं कुछ प्लैंक को बट जाने से पहले मैं सोच रहा हो कि क्यों यह जितने भी ग्लास इन सब को तो मैं लगाई देता हूं यह इसका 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 था खतम हो जाए चलो तो भी मस रिकता हम वह तरफ लग गया है और जो बाकी ग्लास के पैकेट से इस जहां तक मुझे आता रहा है ना पहले शाय दिन मशीन के अंदर डायरेक्ट फ्यूल लग जाता था और अलग से किसी चीज की जरूत नहीं पड़ती थी बट ठीक हो सकता है कि कोई अपडेट आया हो जिसके अंदर काफी सारी चीजे चेंज हुई हो तो इसलिए हो रहा है हें कड prop हें पर शुका हुए इसमें से पना काम हो जाएक के अदर फ्यूल ललता और वह फ्यूल इस मशीन में चल explor डायक कैसे करूं यहां पर option है क्या यहां पर planks है metal plates है और और क्या है यहां पर machine तो है यहां पर table saw sawmill कहां पर है sawmill sawmill यहां पर नहीं है sawmill काफी सारी नहीं नहीं चीज़ें sunflower header cultivator seeder fertilizer trailer harvest trailer farming के लिए तो बहुत सारी चीज़ें यहां पर यहां नहीं है एक बहुत बड़ा फ्यूल ट्रेलर भी है मतलब जैसे में बार बार गैस्टेशन पर यहां से भर के फ्यूल ले लेता हूं तो 16 planks का सेट मैंने यहां से ले लिया है पूरा थोड़ा दुख हो रहा है अगर generator मिल जाता तो मैं लकडियां काट सकता था एक दम वास तरीके से फिलाल अभी इसी वाली गाड़ी का जो ट्रंक है ना मैं इसे ओपन करता हूं और यहां पर इन प्लेंग्स को रखवाते हैं ठीक जादा जगा भी नहीं है अगर टीन की कॉलम में प्लांक साइगे वह देख तो मैंने वी तीन कॉलम तो रख दिये हैं और एक और उपर आ रहा है और इसके आपर मैं नहीं रखांगा शायत से येस अब इंधर भी थोड़ा इस यहां पर भी कुछ नहीं रख पाऊंगा अच्छी यार मुझे ना एक चक्कर तो और लगाने ही पड़ेगा क्योंकि अपनी यह वाली जो गाड़ी है यह यहां पर खड़ी भी है तो मैं पैदल आओंगा और यह वाली गाड़ी को लेकर जाओंगा यहां पर बहुत सारे बहुत सारा समान है तो यह भी लेकर जाना है यहां से ले लिया और सामने यह दो दो मैं अपने नहीं पर से निकल दो मुझे पंगे नहीं ले रहें और मैं गलाट जा रहा था सही है कि अपने घर का रास्ता इस तरफ है इतने प्लैंक्स में अपना काम हो जाए यार में यह बहुत चक्र काटने का क्योंकि बहुत टाइम वेस्ट होता है और फिर चीज बन नहीं पाती है करते हैं इसे कंप्लीट हो जाना चाहिए क्योंकि उपर वाली जो साइड आ इन पर बारिश होने वाली गलत वाली उपर लगाने बस उपर प्लैंक्स और ग्लास दोनों के जो वह दो छो गया इधर लगा और फिर भी लगा दिया फॉवद फारे ना फॉरे ग्लास बन चुका है की वाली साइड रहा गई है यहां पर भी ग्लास बंब्लाने हैं बन लगाने हैं लावा लगने हैं किती जादा अब कह सकते हैं कि फाइनली कम्प्रीट हो चुका है देखो कुछ ऐसा दिख रहा हर तरफ इसमें ग्लास है ताकि जब सनलाइट भी से मिले और इसे बंद रखना ज़रूरी है था कि लार्ज क्रॉप लॉट तो पहले लार्ज वाला देखते हैं इसमें क्या है यह लार्ज तो स्मोल कैसा है ची क्रॉप लॉट चोटे चोटे इतने तरह से पचास लग जाएंगे बहुत बड़ी लेवल पर फार्मिंग कर सकता हूं इसमें अब इसे मैं यहाँ पर रखना है के दर लकडियां लगनी है तो मेरे पास प्लैंक्स अब कम पड़ी गए घुमाफिरा के इसके अगर मैं इसे लगा दू यह काफी प्यारा दिख रहा है तो ज्यादा टाइम वेस्ट नी करते हैं फटाफट से चलते हैं प्लैंक्स खरीदने के लिए बट वह खरीदने से पह बट यहार मैंने अपने इस एरिया की पूरी बैंड वजा दिया पेड काट काट के पूरे में लकडियां बिखेर रखी है कोई नियार साफ सफाई करेंगे किसी एक दिन मैं ऐसी वीडियो बनाऊ जिसके अनर बस पूरी सफाई कर रहे है अपना content का content हो जाएगा और चीज क करनी है बस वो बनाना है उसके बाद अपनी भाई farming start होगी मतलब काम तो बहुत सारा है अराम से मैं लेकर चलता हूं इस काड़ी को अंदर और यहां पर मुझे ट्रेलर को लाकर पाक करना है इधर एकदम बढ़ी तरीके से परफेक्ट चलकर खरिदे डे सारी लकडिया और लोड कराते है 40 खरीद दी जगा होगी तो बहुत सारी है यह जो समान वान का प्रोब्लम है खरीदने आना जाना यह सब बढ़ी प्रोब्लम है मतलब यह प्रोपर टाइम वेस्टिंग वाली प्रोब्लम है एक दिन में क्या करूँगा ना इस हार्डवेस्टोर में जितना स स्टोर बना दूगा उसके अंदर सब कुछ रख डालोगा वापिस आने की जरौती नहीं बढ़ेगी सही मैं बहुत जदा टाइम लग जाता है आने जाने में समान खरीदने में लोड कराने में चलो भाई यहां से सारे प्लैंक्स मैंने ले लिया वाई कितने सारे अभी से हम गलत लेवल रात हो रखी है और वहां पर तो बहुत सारे होता है जायता से बच के इतर आगया रस्ते नहीं सावजा रहे है लेकिन में को बट शायद शायद मैं भी हाँ डीलेशिप पे हूं यानि आगे वाले कट पे जाके अपनी गाड़ी को लेफ बोड़ना है वाई मैं को अमीद नहीं थी कि हम लोग पहुच पाएंगे अज घर पे वापिस अगला तीन हो चुका है विश्वास नहीं हो कि मैं जिन्दा हूं चलो भाई गाड़ी का अपनी लाइट क्यों चला रात में जलाई थी ठीक है भाई तो शायद से अपना लास्ता हाडवेर स्टोर चले पर जाना इसके बाद मुझे नहीं जाना पड़ेगा मतलब आज की सीडियो में नहीं जाना पड़ेगा क्योंकि लाइटी में इतनी सारी लिया हो ना कि अब भी नहीं कमी पढ़ सकती तो अरे अरे वह भई आराम से और अश्की टांग का जा रही है वह प्रेक ही निव भड़ते भड़ते ही टाइम जाएगा एक बार को तो मेरे को लग रहा था कि मैं ज्यादा लगडिया लेकर आगया हूं इस काम में इतने प्लांग सी उज हुई है कि पूरा ट्रेलर खाली हो गया है फिलाल मैंने से लगाया इस तरीक से कि सब में दो दो बची है तो बस में को कि लगड़ी है इसको मैं फिलाल के लिए तो भार रखवा देता हूं अब बस मेरे को क्रॉप्स लेकर आनी होगी जो कि मैं आपर ग्रो करूंगा बट फाइनली अब आप लोग कह सकते हो कि अपना एक वर्किंग ग्रीन हाउस कंप्लीट हो क्या है अब क्रॉप्स मुझे कह से लेकर आनी है वह सौट करते हैं मतलब एक बारी और जाना पड़ेगा बट अभी ग्रीन हाउस बन गया और सच में बहुत ज्यादा प्यारा दिख रहा है अरे अरे मैंस की क्या कर दिया मैंने का फिल्म शूट हो रही है कि ठीक है भी फड़ा-फड़ सब लोग चलते है ज वगाने वाले उसकी तो फार्मिंग हम लोग बाहर भी कर सकते हैं जो कि मैं नेक्स वीडियो में करूंगा ठीक है मैं आ चुका हूं जेनल स्टोर में पर्चेस करते हैं हमें जो जो चीज़ चाहिए फार्मिंग से रिलेटेड यह सब बाहर ही उग जाएंगे इसको मतलब ग वह फर्टिलाइजर अगरी कल्चर मैडिसें टेज ग्रोवी इस अगरी कल्चर मैडिसें से अगर कोई पोधा बगरा खराब होने लग चाहित तो लोग इसटीक कर सकते हैं पॉस्टर ले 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 तो पाने डालने कर लिए इतिंक बहुत सारी चीज़े मैंने आशे एड क अगर लिया है एक काम करता हूं इनकी कॉबान्टीटी दो करते हूं कि मैंने बोट बड़ा Greenhouse बनाया है Compositor एक ही ले रहा हूं कि मिरे पासफिके पीर करें मैंने सब कुछ पर्चैस कर लिया बस ऐसा नहों कि मेरे पास गाड़ी में जगा की इस दो देने पड़ेंगे इसके अंदर मैं जितने भी पकेट्स है इसको अगर ऐसे एक एक करके मालो ऐसे गाड़ी पर रखवाऊंगा तो तो बहुत टाइम चले जाएगा और जगा की भी दिक्कत होगी तो इसलिए इन पैकेट्स को मैं ऐसे उठा ले दौँ वेड मैंने खाली-पिली दो पैकेट्स क हो शारे भाइए सबकोच होगै अब लेकर चलते घाडिको और में जा रहा हुम्स केयों अपने स्व्राइट्स सेदूर को यह नहीं पर खड़े कर दे इसके इसके बहुत सारी समयics है तो दौन बॉझों को तारके मैं पर यहाँ नहां पर निया कले यह यहां पर इधर मैं काम करूगा ने काबिनिट बना दूगा उसके इंदर सारा सवान रख देंगे फर्टिलाइजर जितनी वी चीज़े एक फर्टिलाइजर का कभी कैन लेकर लगा देते हैं इसे यहां पर रखता हूं फिलाल के लिए और एक स्प्रिंकलर ले आता हूं मुझ इधर भी इधर भी इधर भी आते प्लाट पर मैं ने वाटर्मेलन लगा दी हैं अब यहां पर कैसे समझ आगा कि यह उगरा या फर नहीं व्युक्टी बना हुआ है मेरे सके इंदर पाने डालना हों बेले तो इसको वापिस रख दे तो मैं इसके अदर पूट इन इसके इ में एक windmill बनानी थी तो अपनी जो windmill है न सीन कुछ ऐसा हो है कि इसका जो radius इसका radius सिर्फ और सिर्फ यहां तक का यह line दिख रही है तो सीन कुछ ऐसा है कि अभी जो हमने वो हुक लगाया तो उसमें पानी नी आने वाला क्योंकि यह पानी सिर्फ इतने रेडियस में रहेगा तो यह तो मैं यह लगा दी एक विंड मिल बनाओं पता करूं बनते किते के मिरेको तो याद भी नी रेट विंड मिल यही जिसके लिए मिरेको 150 बस मेटल चाहिए पहले बताते हैं इसके पीछे ही बनाथे तो एकदम लो भई यह सूपे से वहीं चक्कर लगे जा रहे है यहां पर पढ़ा है मेटल यह किता है भाई 35 तो यह पढ़ा हूँ है तो इतना रखवाद हो और किता है यह 10 है यह मेटल है वह तो सीमेंट है अभी चुप-चाप से मेटल लेने चल लेता हूं ताइम बरबाद नहीं करना मैं जाद पता लगा मेरे को ना मार डाले मैं गाड़ी मेट जाओंगा भाई यह पहले भालू को में को टेंशन हो रही है यहां पर मैटल खरीदने आ है निकल यहां से अभे मरूगा वाई सब चार गोली खाई है चलो चलो कोई नी कोई नी कोई मेटल मेटल दो 500 डोलर की 50 प्लेट है इसके भाई को क्या मारा यह तो निकल यहां से अभी तो मेरे को लपेटते था ठीक है वापिस एक 50 वाली बता अंदर ही रही थी भाई अभी धान गया मैंसे लेख रहा है और मैंने 100 डोलर की और खरीद लिया मतलब जितना पैसा ता जितनी आ सकती थी सारी लेली हमें घर के आसपास ढूंड़ा क्या पता थोड़ी बहुत पड़ी हो मेरे को ऐसा लग रहा है शायद से अपरे पास सिफटीन कम पड़ गई है यार बहुत ज्यादा मेहंगी है मतलब 10 डॉलर की एक प्लेट है यार एक ग्रीन हाउस बनाने में सब चुम एक अलग लेवल गरीब यह ले दस यह ले हैंड्रेट पूरी हैंड्रेट का क्या है इसाब बैठा गरिया कोई पड़ी है यार कोई पड़ी है कहां पर एक आदा यार काम हो जाएगा 50 और चाहिए बस पीछे चेक कर आता हूँ क्या पूरा 50 का पीस पड़ा हो 50 प्रीट और खरीजने का मतलब है 500 औ और वो मुझे मिलेंगे पिग मार के चलो भाई अब ये क्या हो गया मेरे सारे अनिमल मर गए मैंने तुम्हें पाली नहीं दिया क्या वाई वेट यहां पर पड़ी है भाई बहुत सारी प्लेट 38 अभी भी पूरा काम नहीं होगा इसमें 38 प्लेट और लग गई तर तीन प्ले थोड़ी बहुत बख्रिया और मेरा होडस जिंदा बचा है शाथ से वह भी थोड़ी देर में निपट जाएगा तो मुझे वह गड़ब नहीं करनी पहले इंको खाना देता हूं भाई सच में बहुत जादा दुख रहा यार तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है दुबारा दुबारा इतनी जन संक्या आ जाएगी यह देखो इसके दर जीरो और फूड पैसा पी नहीं है न खाना नालने के लिए प्रॉब्लम तो यह भी है यह सीमेंट मेरे पास बहुत सारा ना फालतू पड़ा हूँ इसको बेच के आता हूं और मैं ग्लास भी बहुत सारा लेकर इसको बेच दूँ अइस से जो पैस आएगा उन पैसो से विखना को बेच ना प्रक्राइब नेव छी मेंटल करीद्ना ने ना है जो कि I hope इन सब संबान को बेचा आजाएगा मेर को och स्था मμुझे ना कुछ-कुछ थोड़ा पैसा बचाआइ क्योंकि मेरका अने अने तो पूरे जाएगे ठीक है इसको रख यहां पर यह बैचने का ओप्शन आजाए वरना तो भाई रो न आ जाएगा प्लीज क्या मैंने सेल कर सकता हूं यह सेल कर सकता हूं उसके मतले में 144 डॉलर मिलेंगे बस थेक है तो मेरे को बस मेटल देदो मेरा काम हो जाएगा मैं जा रहा हूं तो 100 dollars के आएगी total 10 metal plates ले लेता हूं तो 100 dollars के आएगी 10 metal plates ले ले लेते भाई नौ चाहिए थी वैसे बस कोई बात निए आज आज बहुत जाद दुखते अरे सीमेंट सीमेंट निए अच्छा सीमेंट बिकता ही निया वह पड़ा हूए इसले ग्लास बिकते थे वह बिग गये लाओ भाई metal plate दो तुम चट पर रहो है गाडी का फ्यूल लग ता मुझा बीच रास्ते में एक काम करता हूं मेरे पास नहीं मस्त आइडिया इनको मार देता कुछ भी थोड़ा ही पैसा मिलेगा बट कुछ तो मिलेगा ना इस टाइम बैंक बैंक बैंस जीरो हो एक्दम वैसे बैंक बैंस से आधा या बैंक भी तो खुला सकते है ना उससे लोन लेता हो अपने जो एनिवल जिन्दा एटलिस उने खाना तो खिला पाऊं खोलो भाई लोन लेनी की चुरूत नहीं बढ़ेगी 216 का विग्या और 200 डोलर में मैं खाना किला सकता हूं वैसे भी अपना फाम तो खुली जाएगा उस वाम में फामिंग करके जो जो चीज़े ग्रोगी उसे भी तो बेचके मैं बहुत सारा पैसा कमा सकता हूं लेकिन यार जो भी हो लाओ सबसे बहले तो यह दो इसको लाकर मैं लगा हूं यहां पर ता कि जो पानी की कमी है यह दूर हो जाए बस एक मेटल प्लेट बचे इसको यहां पर रखवा जेता हूं और यह चालू हो गया क्या ईटू फिल ओल बॉल्स चलो बाई हर जगा पानी भढ़ जाएगा बस में वह हर जगा लग जाएगा यहां पर मेरे वाटर मेलन की जो सीट सभया लगी है यह तिंक यहां पर एक शेप जो है ने मिटी की वह उपर को उठ गई है अलका सा शैडो के रिफ्लेक्शन में नजर आ रहा है और जो ग्रीन वाली लाइन है वह ग्रोइंग की लाइन है त अब और चीजे लगाता है मेरे पास है cabbage seed है और bell pepper seed है तो दोनों को गरते हैं सारी चीज़े उगा रहा हूं जितनी भी सीड लेकर आया था ना सब की सब मैंने एक दम बराबर कॉंटिटी में लगा दिया कुछ भी ऐसे कम जाता नहीं है दो बेल पेपर दो ग्रेप दो पंकिन चार वाटरमेलन चार पंक करें के सब में तो बहुत भी सब में लगाएंगे तो बीसको भी आपर करके ऑन प्रस्टी सारी चीज़े दस लाए है दस की दस यूजाएगी एट्सको तो सब जगह मैने एक स्पार्क्लर लगा दिया था पार्लर इंस वर्श्ट्र हर जगा दिया थै पानी की कोई टेंशन वाली बात नहीं है सब में एक दब मस्ट पानी डालेगा अब बस इसके अंदर मुझे फ़र्टिलाइजर डालना है ताकि यह तेट इस ग्रोए सब के अंदर एड़ते हैं वाई फ़र्टिलाइजर की कमी नहीं है अधा था यह पूरा भरा हुआ दूबारा से काउंट करते हैं वन टू त्री फो फाइफ सिक्स सेवन एट नाइन टैन एलेवन ट्वेल फोर्टिन ओवेट इदर तो भरा हुआ है अभी हो गया और शायद से यह 0.50 ठीक है पूरा मतलब सही है मैं 14 प्लॉट्स के अंदर एक फर्टिलाइजर के कैन को यूज कर सकता हूं और यह देखो गाइस वाटरमेलन का तो उगना भी स्टार्ट हो गया है एक दम बस देखो तीन चीज़े मेरे को समझ आ गई यह फोर्थ वाली क्या है वह मेरे को नहीं समझ आ रही शायद से ना वह ओवीट और राइट तो अभी मेरे को यह चार ओप्शन समझ आ गए है पहला वाला है वाटर का की प्लॉट में कितना वाटर है सेकिंड वाला है फटिलाइजर का और थर्ड वाला है क्रोथ प्रोग्रस है वो पूरा कि 44 परसेंट जो है यह वाटरमेलन नहीं है इसके बारे में नहीं मालूम अभी अपना बन चुका है यहां पर सारी चीज़े दीरे-दीरे करके बार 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 इसमें पानी बहुत ज्यादा यूज होगा तो बार बार आ करना ऐसे बस भरना एसे तो जो पानी वापर जीरो हो गया था I think वह रीफिल हो जाएग इसे बे मतलम है पानी वेस नहीं करेंगा कि प्लांट को भी पूरे टाइम पानी नहीं दिया जाता यार तो यह कुछ लिमिटे टाइम के लिए काम करेंगा फिर उसके बाद अपने आपी पानी देना यह बंद कर देगा और यह यह अपनी एक नेक्स स्टेज पर चुका है 56 56 परसंट यह ग्रोग और यह 55 परसंट ग्रोग यह नाइस भाइस होते रहे मैं आज देखूं अगी क्या चीज ग्रों के मिलती है और फर्टिलाइजर नहीं है इसमें यह सब इती धीरे क्यों ग्रो हो और यह यह तो बहुत फास्ट है शाद से यह मैंने थोड़ा पहले भी अब पास थेई ठीक है सारी चीज़ें बढ़ चुक है वाटर तो फ्री में डाल जाता है यहां से वाटर में डाल देता हूं और सब में डाल देता हूं ऐसा एक्दम खतम होगे अंदर चक्कर मार के आता हूं भाई मेरे साब से कोई भी नहीं बचा होगा यह पीग मर गया यह काओं भी मर की भाई कितना नुक्सान हुआ भाई यह 300-400 डोल और यह बक्री बची है रुखजातर को मैं जगा देता हूं आने के आजा भाई जो बक्री का बच्चा पैदा हुआ था वो बच्चा है बक्रिया भी मर चुकी है यह देखो रो रही है बिचा रही है बक्र को लेकर आवा कोई भी भी नी बचा यहां पर तो अपने घोडे के अंदर कितनी शक्ति यह भाई यह भाई खाना-काले कुछ पड़ा तो यह दिक्क्त हो जाएगी यह वड़्यी तो शाहिए विए इसका इसका नी समझा रहा यह यह नीखा रहा है मेरा सारा पैसा इसी में बरबाद हुआ है अब मिरको याद आया कि मैं करीब क्यों हो क्या थोड़ी देर में मरने वाला मैं कुछ नहीं हो यार भाइप नुकसान हो गाए कोई बात नी हमने अच्छा यह यह नहीं उगरे वाई सही में इधर शाय से जो मैंने लगाया है उनका ग्रोथ प्रोसेस असलियत में भी स्लो होता होगा बट जो भी है वाटरमेलन और क्याबिच तो बहुत से उग गए वाई लेकिन अपने घोड़े के लिए टैंशन हो रहा है मैं कुछ भी न यह अजया है तो थोड़ी दिर में तो इसका खेल काथा हो जाएगा खाले भाई खाले यार इसको इसको मूह लागे खुषी हर यह नहीं खाता गया तो इतनी दिन तक जिन्दा कैसे था यह मुझे समय नहीं नहीं आ रहा है अभी क्या जलना है वागे ठीक है जो भी है यह वाटरमेलन पूरे के पूरे ग्रो चुकि है धीरे धीरे करके सारी चीज़े ग्रोने वाले क्योंकि इधर पतिया निकल चुकी है इधर क्याबच भी ग्रो चुकि जिसे मैं तोड़ सकता हूं यस मैंसे तोड़ सकता हूं है लेट्स को एक वाटरमेलन हमें मिल गया है इसको इसको रखो भाई रखो रखो काड़ी पर बेच के नहीं आओंगा मैं अभी मैं जा रहो है अब मैं जा रहो पहले तो घर पर अपनी गेम सेफ करने क्योंकि आज के लिए बाई बस बहुत काम करा करें मेरे अनिमल्स नहीं होते ना तो वीडियो और लम्मी कॉंटीनु करता क् जाता मजाया वाई पर्ट मेरे पास कोई option निया मेरा farming करने का टार्गेट था जो कि मैंने कर दिखाया मैंने एक fruit भी ग्रो कर दिया सारी चीज़े घर वे सोने गेम बंद करने तो देखते हैं क्या कैसे चलने वाला है तो बस आप लोग जाके यार comments में बताओ फिलाल मैं आ हुआ हु